कुंभ राशिफल 1 जनवरी 2024, अपने मुंह को बंद करके रखना। कुंभ राशि 1 जनवरी 2024। आप अपने सकारात्मक रवैये और आत्मविश्वास की वजह से आसपास के लोगों को प्रभावित करेंगे। आज आप आसानी से पैसे इकट्ठा कर सकते हैं, लोगों को दिए पुराने कर्ज वापस मिल सकते हैं या फिर किसी नई परियोजना पर लगाने के लिए धन अर्जित कर सकते हैं। घर बदलने के लिए बढ़िया दिन है। गलतफहमी या कोई गलत संदेश आपका गर्मजोशी भरा दिन ठंडा कर सकता है। आपको अपने काम में बहुत बड़ा फैसला लेना पड़ सकता है। समय पर तेज कदम उठाना आपको औरों से आगे ले जाएगा। आप अपने सहकर्मियों से कोई उपयोगी सलाह भी पा सकते हैं। खाली वक्त में कोई पुस्तक पढ़ सकते हैं। हालांकि आपके घर के बाकी सदस्य आपकी एकाग्रता को भंग कर सकते हैं। जीवन साथी की ओर से मिले तनाव के चलते सेहत पर बुरा असर पड़ना मुमकिन है। धन राशिफल। अपनी विफलता का सामना करना और सफलता के खेल का मजा लेना आपको अच्छे से आता है। आपके विचार और स्वप्न आपके दिन को एक नई दिशा दे सकते हैं। लॉटरी, जुआ या स्टॉक्स चिंता का कारण बनेंगे। अब समय है पुराने दोस्तों से मिलने और गिले शिकवे दूर करने का। आलसी और सुस्त महसूस कर सकते हैं। भावनाओं में न बहते हुए अपने रिश्तों का ख्याल रखें। आज आप पार्टी के मूड में हैं, लेकिन ऐसे में नशा करने से बचें। आने वाले समय में काम अधिक हो सकता है, इसलिए अपने प्रियजनों से समय अवश्य निकालें। लव राशिफल। यह समय है अपने मित्रों के साथ घूमने फिरने और मनोरंजन का। आपकी सकारात्मकता और रचनात्मकता के लोग कायल हैं और जल्द ही आपको कोई ऐसा मिलने वाला है जो आपके जीवन का महत्वपूर्ण भाग बन जाएगा। रोमांस के सपने आपको दिव्य लोक में ले जाएंगे। आज का दिन बहुत ही खास है। अपने उत्साह और इच्छाओं को जीवित रखें और अपने दोस्तों को पार्टी दें। आप और आपका स्वीटू दोनों अपने नए नए रिश्ते को लेकर उत्साही और बेचैन हैं। आपका यह रिश्ता धीरे धीरे किंतु अच्छे से विकसित होगा। कुछ समय आराम के लिए भी निकालें क्योंकि अगले हफ्ते व्यस्त रहने की संभावना है। सामान्य राशिफल। एक पेशेवर नुकसान आपको चिंतित कर सकता है। ब्रेक के कर थोड़ा मजा लें। साथी या बच्चों के साथ मनोरंजन आपके मूड को हल्का कर देगा। जोखिम भरे कामों से बचें और बुजुर्गों से सलाह लें। उन संबंधों में कूटनीतिज्ञ बने जो अभी आपके तनाव का कारण हैं। आज आप आराम करने के मूड में हैं। आपको जीवन का अनुभव हर चीज का गूढ़ मतलब सीखा रहा है। बुरी आदतों से दूर रहें। परिवार और बच्चों के साथ समय व्यतीत करें क्योंकि सितारे बता रहे हैं कि आने वाला सप्ताह व्यस्तता से भरा हुआ है। सफलता उन्हीं लोगों को मिलती है जो जोखिम लेना जानते हैं। ध्यान में रखने वाली बातें। यह समय उन रिश्तों को समाप्त करने का है जो काम नहीं कर रहे हैं।
विवादों में विशेष रूप से कार्यस्थल पर कूटनीतिज्ञ बने। धन पहले से ही चिंता का विषय हो सकता है, इसलिए जुए या अनावश्यक जोखिम लेने से बचें। प्रियजनों के साथ शेयर किए आनंद के लिए समय निकालें। आप हमेशा विभिन्न प्रस्तावों के फायदे और नुकसान का विश्लेषण करने के बाद सही फैसला लेते हैं। पूरे महीने के खर्चे के बारे में विचार करें। बिना जरूरत की चीजों को न खरीदे। एक सफल और असफल मनुष्य के बीच में न तो सामर्थ्य का अंतर है और न ही ज्ञान का, बल्कि अभाव है तो सिर्फ इच्छा शक्ति का। करियर राशिफल। आज आपके जीवन को नया अर्थ मिलेगा, जहां आप खुशियों के खेल का पूरा मजा लेंगे। नए अवसरों के मिलने से जीवन में कुछ बड़ा करने के बारे में भी सोच सकते हैं। अपने दिल की सुने, इससे आप निराश नहीं होंगे। जीवन में संघर्ष करने और जोखिम लेने से पीछे न हटें। आज आप अपना पूरा समय धन अर्जित करने के अवसरों को ढूंढने में लगाएंगे। व्यापार या नौकरी में आपके सहकर्मी आपसे पूरे प्रभावित है और आपका साथ देंगे। एक नया प्रोजेक्ट शुरू करते समय या अपनी परियोजना के लिए नए ग्राहकों को चुनते समय सतर्क रहें। फ्लेक्सिबल बनें और समय के साथ साथ अपनी योजनाओं को भी संशोधित करें। स्वास्थ्य राशिफल। देखा जाए तो आपको अपने दिमाग को लचीली स्थिति में रखना चाहिए, लेकिन आज आप पुरानी बातों को याद करते रहेंगे और न तो अपने मन की सुनेंगे और न ही किसी की अच्छी सलाह मानेंगे। आपके इस जिद्दीपन से घर और ऑफिस में कुछ तनाव पैदा हो सकता है। इसका एकमात्र समाधान यह है कि अपने दिमाग को खुला रखें और दूसरे लोगों की भी बातें सुनने और समझने की कोशिश करें। तो चलिए अब बात करते हैं, महिलाएं भी पा सकती हैं हनुमान जी की कृपा। जानिए क्या है पूजा के नियम। मंगलवार का दिन हनुमान जी को समर्पित है। इस दिन हनुमान जी की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन भगवान की पूजा करने से दुख, रोग, संकट और विपदा दूर होती है। हिंदू धर्म में भगवान हनुमान जी को ऐसा देवता माना गया है जो आज भी सशरीर धरती लोक पर उपस्थित हैं। उन्हें उनके भक्तों के संकटों का नाश करने वाले देवता के रूप में जाना जाता है। इसलिए हनुमान जी को संकट मोचन भी कहा जाता है। कहा जाता है कि हनुमान जी की पूजा करने वाले भक्तों को हनुमान जी के साथ ही भगवान राम, शिव जी और शनिदेव का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है। जो लोग शनि की साढ़े साती और ढैया से पीड़ित हैं, उन्हें हनुमान जी की पूजा करना चाहिए, इससे उन्हें राहत मिलती है। वही ऐसी मान्यता है कि हनुमान जी की पूजा सिर्फ पुरुष ही कर सकते हैं। इसकी वजह यह है कि भगवान हनुमान जी ब्रह्मचारी थे, इसलिए कोई भी महिला उन्हें छू नहीं सकती। लेकिन महिलाएं भी हनुमान जी की पूजा कर सकती हैं। हनुमान जी की पूजा में महिलाओं के लिए कुछ नियम का पालन करना विशेष रूप से अनिवार्य माना गया है। अगर महिलाएं इन नियमों का पालन करते हुए पूजा नहीं करती तो उनको फल भी नहीं मिलता और प्रभु की नाराजगी का सामना करना पड़ता है। इसलिए महिलाओं को हनुमान जी की पूजा करते वक्त कुछ जरूरी बातों का ध्यान रखना बहुत ही आवश्यक है।
हनुमान जी की पूजा में महिलाएं इन बातों का रखें ध्यान। एक, महिलाओं को हनुमान जी की पूजा करते समय इस बात का विशेष ध्यान रखना होगा कि हनुमान जी की मूर्ति को स्पर्श न करें। इसके साथ ही महिलाएं पूजा करते समय हनुमान जी के पैर को भी ना छुएं, क्योंकि हनुमान जी महिलाओं का सम्मान करते हैं और मां सीता की तरह सभी महिलाएं उनके लिए मां के समान हैं। दो, महिलाओं को हनुमान जी को पंचामृत से स्नान भी नहीं कराना चाहिए। ऐसा करना ब्रह्मचारी का अपमान माना जाता है। तीन, हनुमान जी की प्रतिमा पर महिलाओं को चोला, वस्त्र और यज्ञोपवीत कभी भी नहीं चढ़ाने चाहिए। आप इन चीजों को किसी पुरुष से अर्पित करा सकती हैं। चार, महिलाओं को हनुमान जी के प्रति श्रद्धाभाव प्रकट करने के लिए सिर नहीं झुकाना चाहिए। कहते हैं कि हनुमान जी बाल ब्रह्मचारी थे और उन्होंने माता सीता को अपनी मां माना था, इसलिए उनके लिए हर महिला मां समान है। कहा जाता कि भगवान हनुमान खुद तो महिलाओं के आगे झुक सकते हैं, मगर कोई महिला उनके आगे झुके यह उन्हें मंजूर नहीं। इसलिए महिलाओं को कभी भी हनुमान जी के आगे सिर नहीं झुकाना चाहिए। आप केवल हाथ जोड़कर प्रणाम कर सकती हैं। पांच, महिलाओं को हनुमान जी की पूजा के समय कभी भी सिंदूर नहीं चढ़ाना चाहिए। इसके साथ ही महिलाओं को बजरंग बाण का पाठ भी नहीं करना चाहिए और न ही जनेऊ अर्पित करना चाहिए। छह, महिलाओं को पीरियड्स के दौरान हनुमान चालीसा का पाठ नहीं करना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि ऐसे समय पर महिलाओं को भगवान हनुमान जी को याद भी नहीं करना चाहिए, वरना उनकी नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है। वीडियो में बताई गई जानकारी ज्योतिष, पंचांग, मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु लें। इसके अतिरिक्त अगर आप मानते हैं, अपनाते हैं या इनका उपयोग करते हैं तो इससे पहले अपने नजदीक के कुल पंडित से अवश्य संपर्क करें। आप चाहे तो trending rashifal से भी संपर्क कर सकते हैं। कुंडली और इसमें मामूली बदलाव हो सकता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।